दोस्तों, जब किसी भी यूट्यूबर का या किसी भी यूट्यूब चैनल का ये चारों चीजें कंप्लीट हो जाते हैं कि अपने चैनल पे 1000 सब्सक्राइबर कंप्लीट कर लेता है, 4000 घंटे का वॉच टाइम कंप्लीट कर लेता है, उसके बाद टू स्टेप वेरिफिकेशन भी ऑन कर लेता है और उसके चैनल पे कोई भी कम्युनिटी गाइडलाइन स्ट्राइक नहीं होती, उसका चैनल अप्लाई के लिए एप्लीकेबल हो जाता है, यानी कि चैनल को वो अंडर रिव्यू में भेज सकता है, यानी कि Monetization के लिए अप्लाई कर सकता है। पर दोस्तों आपको बता दूं कि भले ही ये चारों चीजें आपकी कंप्लीट हो गई हो, बट कुछ चीजें और भी है। मैं पांच ऐसी चीजें आपको बताने वाला हूं, अगर आप अपने चैनल पे अप्लाई नहीं करोगे तो भाई आपका यूट्यूब चैनल Monetize नहीं होगा और यूट्यूब चैनल आपका रिजेक्ट हो जाएगा। अगर आपके चैनल पे चारों क्राइटेरिया कंप्लीट हो गए हैं तब भी ये वीडियो आपको जरा ध्यान से देखना, क्योंकि इन क्राइटेरिया कंप्लीट होने के बाद भी आपका चैनल रिजेक्ट हो जाता है और ये प्रॉब्लम मैं काफी दिनों से निकाल भी रहा हूं। यानी कि इसका मतलब है कि चारों चीजें कंप्लीट होना ही जरूरी नहीं है, और भी कई सारी चीजें हैं, अगर आप अपने चैनल पे उनको नहीं करोगे तो आपका channel Monetize नहीं होगा और आप यूट्यूब से पैसा नहीं कमा सकते। बट उससे पहले एक ही बात बोलना चाहूंगा, अगर वीडियो को आपने लाइक नहीं किया लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो भी कर देना, क्योंकि आपको पता है कि हम इस चैनल पे यूट्यूब टिप्स के रिगार्डिंग बढ़िया बढ़िया वीडियोस अपलोड करते हैं। अब आपके दिमाग में आ रहा होगा कि ये वीडियो मैं कहाँ शूट कर रहा हूँ। मैं आपको बता दूं कि मैं दिल्ली से विलेज आया हाँ, और विलेज में आप देख सकते हो ये हमारा घर है। ये देखो इधर कितना बड़ा घर है, आप देख सकते हो इस साइड से। और ये बाइक खड़ी है और वो कार खड़ी है। वो कार मैंने कुछ दिन पहले ली थी, इसका रिव्यू मैं ब्लॉग चैनल पे डालूंगा। अब दोस्तों बात करते हैं नंबर वन पॉइंट की। अगर आपके थंबनेल रिपीटिटिव हो गए, इसका मतलब है कि आपके चैनल पे सेम थंबनेल होंगे तो आपका चैनल रिजेक्ट हो जाएगा, डीमोनेटाइज हो जाएगा और यहाँ पे आपका channel Monetize नहीं होगा। इसका मतलब ये है कि आपने आज एक वीडियो अपलोड करी, सेम थंबनेल आपने अपलोड कर दिया, दूसरी वीडियो अपलोड करी, सेम थंबनेल आपने वीडियो का अपलोड कर दिया, तीसरी वीडियो अपलोड करी, सेम थंबनेल आपने, यानी कि आप रिपीटिटिव काम कर रहे हो। इसका मतलब है यूट्यूब ये सोचता है कि इस बंदे के पास यूट्यूब वीडियो भी वही डाल रहा है और यहाँ पे ये बस सिर्फ थंबनेल चेंज कर रहा है। तो अगर आप ऐसा करोगे दोस्तों तो आपका यूट्यूब channel Monetize नहीं होगा, ये मैं आपको पहले ही बोल रहा हूं, भले ही आपकी वीडियो है। इसका मतलब यह है कि आप यूट्यूब पे काम करने के इच्छुक नहीं हो, आप बार-बार एक ही थंबनेल आप लगा रहे हो, तो ये कोई क्रिएटिविटी नहीं है, यूट्यूब ये मानता है और आपका चैनल डीमोनेटाइज हो जाएगा। अब दोस्तों बात करते हैं दूसरे नंबर की, वह है वीडियो रिपीट करना। इसका मतलब यह है कि आज आपने एक वीडियो अपलोड कर दी, उसके बाद वही वीडियो आपने दूसरे दिन भी अपलोड कर दी, वही वीडियो आपने तीसरे दिन अपलोड कर दी। जो पहली वीडियो आपने अपलोड करी थी उसमें थंबनेल आपने सेम रखा, टाइटल सेम रखा, डिस्क्रिप्शन सेम रखे और आपकी वीडियो वायरल हो गई। आपने सोचा अगर मैं ये सारी चीजें सेम डालूंगा तो वीडियो पे व्यूज आ जाएंगे और मेरा यूट्यूब channel Monetize हो जाएगा, मेरे को वॉच टाइम मिल जाएगा। आपको बता दूं कि आपको वॉच टाइम भी मिलेगा, आपको सब्सक्राइबर भी मिल सकते हैं, बट यहाँ पे आपका channel Monetize नहीं होगा, क्योंकि एक पॉलिसी है रिपीटिटिव पॉलिसी, यानी कि आप रिपीट काम कर रहे हो। दूसरी बात है रिपीट काम में वो बिल्कुल नहीं आता कि आप अपने यूट्यूब चैनल पे इंट्रो भी लगा सकते हो और आउटरो भी लगा सकते हो और बीच में आप अपना कंटेंट डाल सकते हो। अगर आप यहाँ पे इंट्रो और आउट्रो लगाते हो तो ये रिपीटेटिव कंटेंट में नहीं आते, आपका कंटेंट बिल्कुल डिफरेंट होना चाहिए दूसरी वीडियो से। अब आपके दिमाग में आ रहा होगा कि मैं एक ही सेटअप पे काम करता हूं, एक ही स्टूडियो में काम करता हूं। बिल्कुल आप करते होंगे, बट आप जो बोलने का तरीका है वो बिल्कुल चेंज होता है। आप एक वीडियो में कुछ और बताते हो, दूसरी वीडियो में कुछ और बताते हो। आप ऐसा तो नहीं करते कि एक ही वीडियो को आप बार बार चढ़ाते रहते हो। अगर बार बार वीडियो को आप अपलोड करोगे, वही टाइटल लगाओगे, वही डिस्क्रिप्शन लगाओगे, वही थंबनेल लगाओगे, तो आपका यूट्यूब चैनल यहाँ पे डीमोनेटाइज हो जाएगा रिपीटेटिव के तहत। इसीलिए यह काम आपको बिल्कुल नहीं करना। अगर यहाँ पे आपका यूट्यूब चैनल प्योर शॉर्ट के रिगार्डिंग है और जितना भी वॉच टाइम आपका आया है वो शॉर्ट के रिगार्डिंग आया है और शॉर्ट का कंटेंट आपका नहीं है, तो आपका यूट्यूब चैनल Monetize नहीं होगा। और ऐसे में अगर आपका कंटेंट भी है तो यूट्यूब की पॉलिसी है कि शॉर्ट channel Monetize नहीं होते। अगर उस भाई का यूट्यूब चैनल Monetize भी होगा तो उसकी दो तीन कंडीशन है। पहली कंडीशन तो है कि उसके यूट्यूब चैनल की जो लॉन्ग वीडियोस है, जो लंबी वीडियो है, वो वायरल होंगी, उन पे वॉच टाइम ज़्यादा होगा, उनसे वॉच टाइम ज़्यादा आया होगा, तभी यूट्यूब channel Monetize हो जाएगा। अगर आपका यूट्यूब चैनल शॉर्ट के रिगार्डिंग भी है और थोड़ा लॉन्ग के रिगार्डिंग भी है, मिक्स है, पर ज़्यादा वॉच टाइम आपका आया हुआ है कहाँ से, लॉन्ग वीडियो से, तो आपका यूट्यूब चैनल इजीली Monetize हो जाएगा। अब बात करते हैं यहाँ पे फोर्थ पॉइंट के बारे में। फोर्थ पॉइंट है रीयूज कंटेंट के रिगार्डिंग। दोस्तों अगर आपका वीडियो खुद का नहीं है, आपने किसी प्लेटफॉर्म से उठाया है, चाहे आपने इंस्टाग्राम से उठाया है, चाहे फेसबुक से उठाया है, आपने वहां से कॉपी किया, आपने वीडियो को एडिट किया और वो वीडियो आपने अपलोड कर दी, उसके बाद वो वीडियो वायरल हो गई, उसी से आपका वॉच टाइम आया है, उसी से आपके बहुत सारे सब्सक्राइबर मिले हैं, तो आपका यूट्यूब चैनल Monetize नहीं होगा। क्योंकि यूट्यूब की पॉलिसी है कि जब तक आपकी खुद की क्रिएटिविटी नहीं होगी तब तक आपका यूट्यूब चैनल Monetize नहीं होगा। यूट्यूब की खुद की क्रिएटिविटी का मतलब ये होता है कि ये तो आपके उस वीडियो में वॉइस होनी चाहिए या आपका फेस होना चाहिए, तभी आपका यूट्यूब चैनल Monetize होगा, या फिर आपका खुद का वो वीडियो होना चाहिए, वो किसी से आपने कहीं से भी उठाया नहीं होना चाहिए। अगर ये कंडीशंस उस वीडियो में है तो आपका यूट्यूब चैनल Monetize हो जाएगा। अब यूट्यूब ऐसा नहीं करता कि कहीं से भी कुछ भी चीज़ उठा लिया आपने और एडिट करके वीडियो अपलोड कर दिया, तो ऐसा करोगे तो आपका यूट्यूब चैनल रीयूज कंटेंट के तहत रिजेक्ट हो जाएगा। ये बात आपको ध्यान से समझना है और सुनना भी है। अब बात करते हैं पांचवें अपडेट के बारे में। पांचवा जो अपडेट है ये सुनना काफी जरूरी है। काफी सारे लोग मिस्टेक करते हैं और उनका यूट्यूब चैनल स्टेप टू में एरर में फंस जाता है। अब दोस्तों बात करते हैं पांचवें पॉइंट की। पांचवा पॉइंट आपके लिए सुनना समझना बहुत जरूरी है, ये है एडसेंस के रिगार्डिंग। अगर आप अपने यूट्यूब चैनल को Monetize करोगे या करना चाहोगे तो आपको एडसेंस अप्रूव कराना पड़ेगा, यानी कि आपको सबसे पहले एडसेंस क्रिएट करना पड़ेगा। एडसेंस क्रिएट तब होता है जब आप Monetization के लिए अप्लाई करते हो, तभी ऑप्शंस आता है, तब आपको फिल करना पड़ता है। और अगर आपका एडसेंस अप्रूव हो जाता है तो स्टेप थ्री में चला जाता है, नहीं तो स्टेप टू में ही एरर दिखा देता है और बोलता है कि आपके पहले से आपके पास कोई ना कोई गूगल एडसेंस है। तो मैं आपको बोलना चाहता हूं कि जब कभी भी आप अपने यूट्यूब चैनल को अप्लाई करते हो Monetization के लिए तो आपको ये देखने लेना चाहिए कि आपके एड्रेस पे आपके नाम से कोई पहला तो एडसेंस नहीं है। अगर कोई पहले से एडसेंस बना होगा तो आप उसको भी अटैच कर सकते हैं, क्योंकि यूट्यूब ये कहता है, मतलब गूगल एडसेंस ये कहता है कि एक बंदे का एक ही गूगल एडसेंस होना चाहिए, दो नहीं हो सकते। तो इसी वजह से क्या होता है कि आप गलती से दूसरी ईमेल आईडी पे या किसी और अनदर ईमेल आईडी पे आप अपना एडसेंस पहले से ही क्रिएट कर लेते हो और आपको पता भी नहीं चलता, और तब जाके आप अप्लाई करते हो नए ईमेल आईडी पे, नया गूगल एडसेंस आप बनाते हो तो आपको ऑलरेडी है एडसेंस की प्रॉब्लम आ जाती है, यानी कि आपके पास पहले से कोई एडसेंस बना है। ये मिस्टेक काफ़ी सारे लोग करते हैं। तो जब कभी भी आप अपने Monetization के लिए अप्लाई करो तो आप सारी ईमेल को आप ओपन करके देखो कि कौन सी ईमेल आईडी पे आपका एडसेंस बना है। अगर किसी भी आईडी पे नहीं बना है तब आप अपनी नई वाली ईमेल आईडी पे आप बना सकते हो अपना गूगल एडसेंस। ये पांचों पॉइंट काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट थे। अगर आपको फिर भी कोई दिक्कत है, परेशानी है, आपको कुछ पूछना है, कमेंट में जरूर बताना। दोस्तों यहाँ पे मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय, जय हिंद।